दोस्तो इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं कि SBI Bank का KYC firm कैसे फिलाप करते हैं, KYC firm कैसे भरते हैं, उसका पूरी प्रोसेस तो चलिए दोस्तो बिना कितर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यह रहा SBI Bank का KYC firm और यह KYC firm को फिलाप करने से पहले दोस्तो आपको यह एक बात क्लियर होना होगा कि यहां पर देखें यह जो box है, यह side में box में इस box में आपको किसी भी तरह का overwriting करना नहीं है यह लिखना भी नहीं है आपको इसमें आपको इसको छोड़ देना है यह बैंक वाल हैं यहां पर इस टाम के साथ कर रहें वाध्न का नाब में आपको यह भी चुकूर अबराइसि आज ढालना में आपको औशुमर आइडि जग थे दोस्तों यह भी आपका प्रोड़ में आपको कस्युक्ने को मिल जाएगा या तो ओडिक्ध भॡ़な है, उस भीğraf देन नमबर के जगवे आपका जो bank account नमबर आपको डाल देना है उसके बाद में यहां पर देखें साइड में ckyc नमबर यानि आपने पहले ही आपका एकाउंट का ckyc किया है तो आपका यह ckyc नंग आपको डालना होगा अधर वाइस आपको छोड़ सकते है नॉर्मिल की वाइस उसके बिदका निजे देखें नम जो आपको डालना होगा और सबसे आपको यह त्री बॉक्स के जो भी है अप उससे ही सबसे है आपको नम पे यहां पर title डालना है उसके बदद आपका नम को mean was a आपको डालना है तो यह मेदन नम का मतलब है कि दोस्तों अगर आप पहले में नेम परको को हाधा, उसकी अलबर दूसरे लोगों के लिए, बॉक्स फिलाप करने के ज़रुद पड़ेगा, उसके बाद, आपका ऐड़ पर्ञाइट्स आजाए, और हैं यहाभर नीचे देखिए, करना होगा अगर आप नाम लखेंगे तो चाहिए मीडिक कर नाम अगर आप मैल हLD बताइगा is अगर आप इस फर्म के साथ पेन कार्ड सब्सक्राइब नहीं करते तो आपको यह फादर नेम लिखना होगा आपको ज़री है उसके बाद नीचे में देखे दोस्तों यह आपको बताएगा है कि नंग अफ डिपेंड्स यानि आपके ऊपर आपके कमाई के ऊपर कितने लोग करते है घर पे वो आपको यह फे डालना होगा उके उसके बाद आपको यह फे देखे इलिटरेट यानि आपको इम कर रहे है वो अगर सिक्सित है यानि देखा बीकारा है तो सेफिछाज के फी किस तरह का क्न की द्टक कहां पर किस्ट Greg啊 मार्क्स Obi-Shirt है को 9 मेट करता है और यहां पर देखे दोस्तो नमः ऑफ गार जे हाँ अबपो डालना होगा अगरिष्ट को छोड़ने इसके लाप करना को अब यह रहाए तो यह कैसे हabd तो यह बॉक्स में टिक करना है इंडियन इस बॉक्स में टिक करना है उसके पर आपको यहां पर यह कलम छोड़ देना है यह उनके लिए जो फॉरेंड काउंट्री में रहते हैं वो अधर्स टिक करके उसका का नाम लिखना होगा लेकिन आप इंडियन है तो आपको इंडियन government sector या others जो भी है वो आपको टिक करना है self-employed है तो self-employed या तो retired housewife student जो भी है उसी सबसे आपको यह भी टिक करना है उसके बाद आपको नीचे देखिए monthly income यह monthly income में दोस्तों अभी आपका monthly income कितना है आपका 10,000, 20,000, 30,000, 30,000, 30,000 जो भी है यह monthly income आपको डालना है उसके बाद है net worth में आपका full sympathy या property आपको यह net worth में डालना होगा और यह दोस्तों optional है आप चाहे तो इसको छोड़ सकते यह fill up नहीं करने से भी चलेगा कोई problem नहीं होगा आप monthly income को भी छोड़ सकते हैं उसके बाद आपको नीचे देखे source of income तो आपका जो income है वो कहां से आता है वो आपको यह पर टिक करना होगा अगर salary से है तो salary या तो business income है तो business income यह agriculture से है तो agriculture को टिक करना होगा investments है तो investment को टिक करना होगा okay pensions है तो pension को टिक करना होगा या अधर कोई source है तो आपको others में tick करना होगा और उसके बद आपको यहांपे आपका religion क्या है वो आपको tick करना होगा हिंदो, Muslim, Christian, Sikh या अधर जो भी उसमें tick करना है उसके बद आपका social category क्या है general, OBC, ST, SC जो भी उसमें आपको tick करना है और यहां पर नीजे में पार्सन इजबिलिटी में दोस्तों आप अगर विकलंग है तो आपको येस में क्लिक करना होगा नहीं तो आपको नू में क्लिक करना होगा ओके अगर विकलंग है येस में क्लिक करते हैं तो किस ताइब का है वीजियोली इंपार्ड है या डिफरेंटली एबल है तो आपको बॉक्स में टिक करना होगा उसके बद आपका education qualification कितना है वो आपको यहाँ पर यह बॉक्स में चेक करके टिक कर देना है और इसके बद आपको नीचे देखिए ऑपको नीचे यह बॉक्स में आपका pen card नमबर डालना है अगर आपका pen card इस form के साथ आप नहीं दे रहा है या तो आपका प्रेंट नहीं है तो आपको यहां भी जो मेंशन है form 60 यह form खिलाप करगे आपको इस form के साथ एटेस करगे आपको समिट करना होगा उसकी बाद देखें नीचे में अभी आपको contact details में आपको यहां पर आपका mobile number और email ID डालना होगा आप यहां पर जो mobile number या email डालेंगे उसी में bank की और से आपको message या email बगएर आएगा ओके तो यहां पर आपका contact details डालना है डालने के बाद नीचे में देखिए अगर आपका किसी बितार का telephone number बगएरा है तो आप वह भी यहां पर mention कर सकते हैं नहीं तो आप इसको छोड़ सक प्रूफ के लिए आपको नीचे दिये गए document में से कोई भी एक document आपको यह टिक करना होगा जो आपके बास available है और आपको इस form के साथ सामिट करना पड़ेगा तो यहां पर देखिए आप identity proof और address proof के लिए अगर passport देना चाते है तो passport को टिक करना होगा border ID card को देना चाते है तो driving license आधर को देना चाते है तो इस तरह से आपको checker के tick करना है ओके tick करने के बाद देखिए आपको यह जो बॉक्स है इस बॉक्स में अभी आपको ऊपर में जो identity proof या IDS proof के लिए जो document आप चूश करते है टिक करते है उस document का number आपको डाल, document number आपको यह box में डाल देना ह अगर आधरकार्ट चूश करते है तो आधरकार का नामर डालना होगा इस तरह जो भी चूश करते है उसका number यह पर डाल देना है डालने के पांद नीचे issue date, expiry date अगर उस document में या ID proof में इसी बितार का issue date या expiry date है तो आपको बो भी डालना होगा, अगर नहीं है तो आपको छोड़ देना issue date और expiry date को ओके और उसको आभी नीचे में देखिए address details, address details में सबसे पहले तो आपका current permanent address के लिए आपको address type चूश करना होगा, address type में आभी आप जो address डालेंगे वो address अगर residential भी है, business भी है तो आपको residential business को tick करना होगा, अगर residential है तो residential को tick करना होगा, business है तो business को tick करना होगा, या obvious है तो obvious को tick करना होगा, इस तरह से आपको tick करना होगा, उसके बद आपका उपर में जो address है, identity proof के रिए जो document आपने चुना था, उस document में जो address है, वो address आपको address में डाल देना है, डालने के बाद में city, village name, district name, state name और pin number डाल देना है, तो उसके बद आप यहां पर पांस नमर पर देखिए दोस्तो, address details, correspondence, local, यानि आपका communication address यहां पर डालना होगा, अगर आपका permanent address के साथ, आपका communication address सेम है, तो आपको यहां पर देखिए, same as current permanent address, तो यहां पर टिक करके आपको यहां पर आपका उपर में जो address फिलाप किये थे, same address को आपको फि देखिए, इसलिए आपको communication address यहां पर डालना जरी है, और यहां पर नीचे 6 नमर पर आपको बताया गया है, आपने उपर में चार नमर पर जो current address डाला है, वो current address अगर आपने जो document या ID proof, address proof के लिए आपने select किया था, उस ID proof या address proof में आपका वो address mention नहीं है, match नहीं है, तो आपको यहां पर नीचे दिये गए, कोई भी एक document आपको select करकि उसको submit करना होगा, आपका current address को update करने के लिए, अगर आपका current address आपने उपर जो address proof के लिए जो document चुछ किया, उसी document में mention है, available है, तो आपको यह 6 नमर वाला option को छोड़ देना है, आपको फिलाप करना नहीं ह उसके बद यहां पर नीचे में देखे, 7 नमर पर दोस्तो, अगर आपने इस KYC form के साथ आपका आधरकाड को भी साथ में submit कर रहे हैं, तो आपको यहां पर yes में tick करना है, अदरवाइस आप इसको छोड़ सकते हैं, अगर आधरकाड नहीं दे रहा है, तो इसको छोड़ सकत बीचा हुआ, फोटो आपको यहां पर चिपकाना होगा, उसके बाद देखे, यह जो बॉक्स है, यह बॉक्स में आभी आपका signature यहां पर करना होगा, आपको फिसे ब्लेक पैन से, यहां पर signature करना होगा, अगर signature नहीं आता, तो थाम इंप्रेशन भी यहां पर डालना होग अगर signature आता है, तो ब्लेक पैन से signature करना होगा, उसके बाद प्लेस के जगह पे आपका जगह का नाम यहां पर डाल देना है, उसके बाद डेट के जगह पे दोस्तों, आप जिस दिन इस फरम को बैंक में सामिट करना होगा, और उसके बाद देखे, नीचे में, आठ नंबर जो address proof, ID proof के लिए, जो document आपने select किया था, उस document का zeros copy address करना है, उसमें आपका pen card को zeros करके address करना है, आपका bank passbook का zeros copy आपे address करना है, इस फरम के साथ, उसके बाद आपको क्या करना है, दोस्तों, आप जिस ब्रांच में सामिट करेंगे, उस ब्रांच में जाके इसको सामिट कर देने